आप देख रहे हैं दस के दमदार ट्रेड। भारतीय बाजारों में आज इस साल के आखिरी ट्रेडिंग सेशन में भले ही कुछ मुनाफा वसूली देखने को मिल रही हो, लेकिन जैन सीरीज नॉर्मली हम कहते हैं थोड़ी सी फीकी रहती है। 2024 का साल कैसा रहेगा उसकी हम बातचीत करेंगे, लेकिन आपकी स्क्रीन पर पहले दिखा देते एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डेटा। दरअसल पिछले आठ सालों से लगातार निफ्टी ने आपको पॉजिटिव रिटर्न दिए हैं और 2023 का साल भी वैसा ही उभर कर आया है। कल का गणित जोड़ेंगे तो करीब 20 परसेंट और उससे पहले का 19.6 परसेंट, आज एडजस्ट होके 19 परसेंट के आसपास ही रहेगा। डबल डिजिट के गेन्स आपको मिले हैं। ये सिलसिला दरअसल शुरू हुआ था 2016 में, 2015 में थोड़े से नेगेटिव रिटर्न्स थे, 16 में 3 परसेंट, सत्रह में 28 परसेंट, तीन परसेंट फिर अठारह में मिले, 12 मिले 19 के साल में, 2020 यानी कि कोविड वाले साल में आपको 15 परसेंट के रिटर्न्स निफ्टी ने दिए और 21 का साल बम्पर रिटर्न्स वाला साल था, करीब 24 परसेंट तक के रिटर्न्स यहां बने। और फिर 2022 में 4 परसेंट के रिटर्न्स और 23 में आपको मिले फिर डबल डिजिट रिटर्न्स नियरली 20 परसेंट तक के। तो सवाल यही है कि ये क्या सिलसिला फिर और बढ़त का जारी रहेगा? 2024 का outlook क्या है? हमारे साथ जुड़ गए हैं sunil subramaniam. सुनील जी, स्वागत है आपका और एडवांस में नए साल की ढेरों शुभकामनाएं। बताइए 2024 से भी डबल डिजिट रिटर्न की उम्मीद करें?
यस, उम्मीद रख सकते हैं। आ, खास चीज यह है कि ये ईयर ऑफ इलेक्शंस होगा। पहले छह महीने में इंडियन इलेक्शन और सेकंड छह महीने में यूएस के इलेक्शन। तो उस इलेक्शन की outlook, फोरकास्ट, ओपिनियन पोल्स ये बहुत एक मायने रखेगी इस साल के मार्केट के रिटर्न्स में 2024 में। और मैं फर्स्ट हाफ में ज़रूर बहुत पॉजिटिव मार्केट देख रहा हूँ, क्योंकि जो दिसंबर थर्ड के रिजल्ट्स है उससे मई वाले इलेक्शन के रिजल्ट भी सामने क्लियर दिख रहे हैं। तो इसलिए FIIs का भी मैं बहुत बड़ी वापसी फर्स्ट सिक्स मंथ्स में देख रहा हूं। तो market life time highs first half में ही टच कर सकती है। सेकेंड हाफ की बात करें तो देखना होगा कि यूएस की क्या you know outlook आती है in terms of both growth, inflation, rate cuts और इलेक्शन फोरकास्ट। तो सेकेंड हाफ बहुत इंटरेस्टिंग होगी क्योंकि बहुत से डेटा पॉइंट्स और ये सब सामने आएगी। मगर इंडियन में जो सिचुएशन इकोनॉमी की है उसमें मेरे को कोई स्लो डाउन नहीं दिख रही है। इनफैक्ट मैं second half of the year में एक कैपेक्स साइकिल की प्राइवेट सेक्टर कैपेक्स जो अब तक जो उम्मीद थी उतने हिसाब से अभी बढ़ी नहीं है और थोड़ा डिले हो रहा है कैपेक्स साइकिल। शायद सेकेंड हाफ में मैं सोच रहा हूं कि जरूर इसमें एक बम्प अप आएगी, तो naturally outlook for the second half उस चीज के ऊपर होगा। तो समराइज करने के लिए मैं कहूंगा कि फर्स्ट सिक्स मंथ्स शायद लार्ज कैप के टाइम होंगे और second six months broader market का टाइम होगा।
तो first six months large cap और फिर second six months broader market cap. और आपके जो फंड्स हैं वो लार्जली जो सबसे बढ़िया रिटर्न कमाकर दिए हैं वो स्मॉल कैप और मिड कैप फंड्स है, जहां पर इस साल के अंत में आते आते सब लोग कह रहे थे कि लार्ज कैप में पैसा शिफ्ट होगा, वैसी सिचुएशन तो उभरती नहीं दिखाई देगी ना। जो पैसा स्मॉल और मिड कैप्स ने बनाकर दिया है 2023 के साल में, क्या वो क्या उसी वही रन रेट पर आगे रिटर्न्स बनने के आसार है?
नहीं कि वही रन रेट मुश्किल है, क्योंकि आप इस, इस साल की जो तेजी आपने देखी, राइट, वो रिकॉर्ड था।
हम्म।
तो वही रेट को सस्टेन करना मेरे ख्याल में ग्रोथ होगा, बट आप वही रेट को रेप्लिकेट करना मत सोचिए। मैं क्यों कह रहा हूं कि क्योंकि second half of the year ने सितंबर अक्टूबर में FIIs ने सेलिंग किया था, तो बहुत उसमें क्या हुआ था कि डोमेस्टिक फंड मैनेजर्स की ज्यादा हाथ थी मार्केट के ऊपर, तो इसलिए मिड और स्मॉल कैप, क्योंकि एसआईपी बुक जो 17,000 करोड़ को पार कर चुका है, उसमें करीबन मैं समझता हूं कि 30% स्मॉल एंड मिड कैप और अनदर 30% मल्टी कैप क्षेत्र में है। तो आधा पैसा भी मिड एंड स्मॉल कैप की खरीदारी में लगा हुआ था, तो इसीलिए वहां पे एक ब-, बढ़त आपको ज्यादा दिखी क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन वही था। अब क्योंकि FIIs की वापसी मेरे को क्लियर कट दिख रही है और डोमेस्टिक फंड मैनेजर्स भी क्योंकि उनको दिख रही है एफआई की वापसी, वो भी शायद थोड़ा लार्ज कैप को रीएलोकेट करेंगे ताकि वो स्टॉक को खरीदें before the FIIs come in a big way. तो थोड़ा बहुत एक शिफ्ट, आप एक महीने का रिटर्न देखिए तो लार्ज कैप सब caught up with mid and small cap. तो फर्स्ट 6 मंथ्स के लिए मैं लार्ज कैप की एक अच्छी रैली देख रहा हूं। इसी चीज के कारण कह रहा हूं कि थोड़ा capital reallocation from mid and small cap to large cap होगा, मगर उधर करेक्शन की कोई मैं उम्मीद नहीं रख रहा हूं मिड एंड स्मॉल कैप में, क्योंकि strong buying support through SIP book तो जारी रहेगा। तो इसीलिए वहां पे रियलोकेशन ऑफ कैपिटल के कारण लार्ज कैप तेजी से मैं बढ़ते हुए देख रहा हूं और सेकंड हाफ में जैसे मैं कह रहा था नॉर्मलाइज होगी और स्मॉल एंड मिड कैप की वापस एक तेजी शुरू होगी। तो शायद ईयर एंड के अंदर हम देख सकते हैं तो again broader market will beat the large cap market, but not by as much as इस साल हुआ था।
सवाल पूछने का कारण थोड़ा सा पर्सनल था सुनील जी, क्योंकि अब ईयर एंड आते आते हम सब भी देखने लगते हैं कि कहाँ पर पैसा है, कहाँ अच्छे रिटर्न्स बने, कहाँ नहीं। तो ज़्यादातर एलोकेशन, और कई लोगों के साथ यही होता है, मेरे साथ भी हुआ है कि लार्ज कैप फंड्स में था, कुछ फ्लेक्सी कैप फंड्स थे, मिड और स्मॉल कैप में इतनी पोजीशन नहीं थी। तो मैं सोच रही थी क्या 2024 में वो मिड या फिर स्मॉल कैप फंड लिया जाए या नहीं, उसको लेकर आपकी क्या सलाह होगी? क्योंकि मेरे जैसे बहुत सारे होंगे जिन्होंने शायद जहां, जहां पर वो बड़ा अल्फा मिलता है उधर पैसे नहीं लगाए हैं।
तो मैं कहूंगा कि आपको एक गिल्ट फीलिंग होगी कि आपने वो मिड एंड स्मॉल कैप की रैली को मिस कर दिया, तो अब तेजी से उधर में जाना तो थोड़ा अभी लेट हुआ है। तो मैं कहूंगा कि एक और एक सेगमेंट है जो आपने मेंशन नहीं किया, वो है लार्ज एंड मिड कैप।
हम्म।
एक कैटेगरी है सेबी का जहाँ पे लार्ज एंड मिड कैप है, जहाँ पे 35 परसेंट तक मिड कैप का हो सकता है और फंड मैनेजर उसको up to 50-60 percent mid cap में ले सकते हैं। तो क्योंकि स्मॉल कैप में बहुत तेजी ऑलरेडी हो चुकी है, मैं कहूँगा कि थोड़ा सावधान रहिए इस लेट स्टेज में, वहाँ पे अनलेस आपकी एक फाइव ईयर आउटलुक है तो प्रॉब्लम नहीं है, मगर लार्ज एंड मिड कैप एक अच्छी सेगमेंट है जो जहाँ पे आप अलोकेट कर सकते हैं अभी। और उसके साथ मल्टी कैप जो सेबी के नियम के तौर पर 25 percent large cap, 25 mid, 25 small हर वक्त में रखने की एक जरूरत है, तो वो भी मैं कहूँगा अच्छी एक रास्ता है आपके लिए जहाँ पे आप स्मॉल कैप में एक्सपोजर देख सकते हैं। मैं डायरेक्टली आपको अभी स्मॉल कैप में निवेश करने के लिए नहीं सलाह दूँगा, बट मल्टी कैप में आपको एनीवे 25 परसेंट स्मॉल कैप मिलेगा और लार्ज एंड मिड कैप में आपको 35 परसेंट प्लस आपको मिड कैप में एक्सपोजर मिलेगा। तो ये दो सेगमेंट में आप शिफ्ट करेंगे तो मैं समझूँगा कि आपको बहुत फायदा हो सकता है ओवर द मीडियम टर्म.
Subramaniam sir प्रणाम, वीरेंद्र बोल रहा हूँ दिल्ली स्टूडियो से। अभी आपने मल्टी कैप मल्टी कैप शब्द का जिक्र बहुत बार किया, लेकिन specially post I think war, I mean Ukraine Russia war, जिसने मल्टी एसेट अप्रोच रखी, उन्होंने भी वो बड़े अच्छी विन विन सिचुएशन में थे। वहाँ डेट का फ़ायदा, वहाँ पे अगर आप देखें प्रीशियस मेटल्स में गोल्ड का फ़ायदा और आपको इक्विटी, तीनों का फ़ायदा मिला। मान लीजिए हर्षदा को एक साथ बहुत बड़ा पैसा लगाना हो तो वो मल्टी एसेट अप्रोच में कैसे कैसे जाए, कहाँ कहाँ फोकस करे इस वक्त?
मुझसे पूछ रहे हैं वीरेन?
हाँ, आप ही से।
हाँ, नहीं, मल्टी एसेट बहुत बढ़िया कैटेगरी है, स्पेशली खास करके जहाँ पे गोल्ड का एलोकेशन है। देखिए गोल्ड की ना दो खास चीज होती है और मैं एक शब्द का इस्तेमाल करूँगा कि gold is the best shock absorber, right. तो उसमें क्या होता है कि वॉर के टाइम ने आपने बताया तो गोल्ड तेजी से दौड़ती है। अब यूएस में रेट कट आता है तो सॉवरेन वेल्थ फंड जो मेरे ख्याल में 16 परसेंट वर्ल्ड के सॉवरेन वेल्थ फंड की एलोकेशन गोल्ड में है, और जैसे ही उनको रेट कट आता है 50 परसेंट उनमें डॉलर में रखते हैं, उसको डॉलर की वीकनिंग की वजह से उनका जो मार्क टू मार्केट लॉस होगा उसको प्रोटेक्ट करने के लिए वो शिफ्ट करते हैं फ्रॉम डॉलर टू गोल्ड। और पिछले दो साल में आपने देखा कि वॉर के कारण और ये रेट कट की जो एक्सपेक्टेशन है उसके कारण हजार ton gold sovereign wealth funds ने हर साल खरीदे हैं दो साल में। तो मेरे ख्याल में ये अगले साल भी वही होगा, क्योंकि अभी 250 बेसिस पॉइंट्स का रेट कट 2026 तक एक्सपेक्टेशन है फेड के जरिए। तो डॉलर की जो वीकनिंग ट्रेंड है उसमें जरूर गोल्ड का लाभ होगा और कुछ भी हादसा जब भी होता है तो गोल्ड को एक सपोर्ट मिलती है। तो गोल्ड का एडिशन आज अपने पोर्टफोलियो में बहुत बेहतरीन चीज है। मगर क्या हुआ, लास्ट ईयर फाइनेंस बिल में गोल्ड ईटीएफ में डायरेक्ट निवेश करने का टैक्स बेनिफिट इंडेक्सेशन जो पहले था उसको हटा दिया गया। इसलिए ये मल्टी एसेट फंड जिसका जिक्र किया आपने, वो एक फैंटास्टिक रूट है जहाँ पे आप टैक्स एफिशिएंट वे में गोल्ड को अक्यूमुलेट कर सकते हैं और ये एक अच्छा वक्त है उसके लिए, क्योंकि मेरे ख्याल में एक weakening dollar equal to strong gold और हर किसी के पोर्टफोलियो में, इंडियंस को तो गोल्ड के लिए आपको कुछ कहना नहीं है, 23% of world gold demand India से आता है, तो गोल्ड का addition to a portfolio in a tax efficient way जो मल्टी एसेट फंड्स ऑफर करती हैं वो मेरे के लिए बहुत बढ़िया चॉइस है, क्योंकि मल्टी एसेट में 65% लार्ज कैप में रखे, आई मीन सॉरी इक्विटी में रखेंगे तो वो भी आपको इक्विटी का टैक्सेशन भी दिलवा सकता है। तो आपने बहुत बढ़िया चीज कहा कि मल्टी एसेट एक important part of a customer portfolio इस वक्त में जरूर मैं कहूंगा।
जय जय, ये प्रश्न मैं पूछ रहा था हर्षदा के पर्सपेक्टिव से, अगर एक मुश्त बहुत बड़ा पैसा लगाना हो तो। अच्छा, coming back to equity, I mean Subramaniam sir, आपने जो बात कही थी सी वाई ट्वेंटी फोर, दो चीज़ों के लिए जाना चाहेगा, चुनाव भारत में, चुनाव यूएस में। एक और चीज़, रेट कट्स यूएस में और भारत में भी, और उसकी पॉसिबिलिटीज़, वो आई थिंक आपकी जो डिस्पोजेबल इनकम है उसको सब्सटेंशियली इंक्रीज करता है ये टाइम फ्रेम, और वहाँ से वो जब वो शुरू होता है तो काफ़ी समय तक चलता भी है। ऐसे में एक दो स्पेस जहाँ पर आपकी रीडिंग कहती है कि वो जो पैसा आएगा सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा, चाहे वो वाइट गुड सेगमेंट हो, चाहे वो एफएमसीजी हो, आपका व्यू इस दो स्पेस पे?
यस, कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी मेरे लिए बेस्ट परफॉर्मिंग सेगमेंट होगा अगले साल, क्योंकि कंजम्पशन में क्या हुआ है कि एक तरफ आपके जो पोस्ट कोविड की जो एक बाउंस बैक एंटिसिपेट कर रहे थे वो पूरे फुल कंजम्पशन स्पेस में अभी नहीं दिखा है। खाली प्रीमियम कंजम्पशन जैसे हाई एंड एसयूवीज या फिर बड़े-बड़े घर वहीं पे दिखा है। एक ब्रॉडर मार्केट में कंजम्पशन का बढ़प नहीं हुआ। मैं समझता हूं कि अब वक्त उसके लिए सही है, क्योंकि इलेक्शन का टाइम है, लिक्विडिटी ज्यादा रहेगा मार्केट में, पीपल की पर कैपिटा इनकम्स भी बढ़ रही है, तो डेफिनेटली। और जो समर आने वाला है उसमें रेफ्रिजरेटर्स ऐसी चीजों की यू नो आपको डिमांड भी बढ़ते हुए दिख रहा है। सेकंड, कैपिटल मार्केट की ओर से ये मैं कहूंगा कि इकोनॉमी में कंजम्पशन मेन ड्राइवर होगा। सेकंड चीज मैं कहूंगा कि आपको जीडीपी ग्रोथ के अंदर भी कंजम्पशन का शेयर बढ़ेगा, ईपीएस भी कंजम्पशन कंपनीज की अच्छी आएगी। तो स्टॉक मार्केट में भी क्या हुआ है कि पिछले साल डेढ़ साल में कैपिटल एलोकेशन ज्यादा इंफ्रा की ओर चला गया है, क्योंकि एक एंटिसिपेशन था कि कैपेक्स साइकिल बहुत जल्द रिवाइव होने वाली है। अब वो स्टोरी थोड़ी डिले हो रही है क्योंकि कैपेसिटी यूटिलाइजेशन थोड़ा फ्लैट एट 76% के लेवल पे अटक गया क्योंकि कंजम्पशन नहीं बढ़ी। तो मैं सोचूंगा कि अगर नंबर्स ईपीएस के इतने अच्छे आते हैं तो कंजम्पशन पे reallocation of capital away from infra into consumption हो सकता है। तो not only from an economy EPS perspective, stock market की प्राइसेस की ओर भी मेरे को कंजम्पशन एक अच्छा नेक्स्ट ईयर के लिए प्रोबेबली वेरी गुड सेक्टर लगता है।
सुनील जी, बैंकों को लेकर बायस काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है और मुझे याद है सरकारी बैंकों पर आप हमेशा से बुलिश रहे हैं। इस साइकिल में यहाँ पर कितने पैसे बनेंगे? दूसरी तरफ एच डी एफ सी कंसिडरिंग वो फाइनली जाग गया है और पार्टिसिपेट करने लगा है, वहाँ पर किस तरह का कैपिटल एलोकेशन होगा आ, आपकी तरफ से या फिर आप जैसे फंड मैनेजर्स की तरफ से?
देखिए, ये तीन सेक्टर आईटी, बैंकिंग और कंजम्पशन थोड़े नेग्लेक्टेड सेक्टर्स रहे हैं, क्योंकि जैसे मैंने कहा story was about infra and capex और डोमेस्टिक में जो आप देखिए स्मॉल कैप इंडेक्स में 40% कैप गुड्स एंड रिलेटेड कंपनीज का एलोकेशन है, तो स्मॉल कैप में जैसे पैसा गया वो ज्यादा उधर गया था। तो ये नेग्लेक्टेड सेक्टर्स में अभी क्या है कि एफआई की वापसी, ज्यादातर एफआई का पैसा ईटीएफ के जरिए आता है, यानी पैसिव, यानी इंडेक्स की जो वेट्स होते हैं उस हिसाब से उनको एलोकेशन मिलेगा। तो बैंकिंग का तकरीबन 35% लार्ज कैप इंडेक्स में शेयर है, तो जरूर जो एफआई की बाइंग है तो आप कोरिलेट कर सकते हैं बैंकिंग सेक्टर का ओवरऑल बाइंग बढ़ेगा तो नेचुरली रिटर्न्स भी अच्छे बढ़ेंगे। अब मैंने इंडिविजुअल कंपनी का नाम तो मैं नहीं ले सकता हूं, बट मेरे लिए फॉरेनर्स जब निवेश करते हैं वो चूज करते हैं क्वालिटी और कंसिस्टेंसी ऑफ ईपीएस ग्रोथ। तो लार्ज कैप बैंक्स में जरूर मुझे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी दिखती है और शायद वो उसका Performance मेरे लिए whether they be PSU banks और they be private banks, quality banks का मेरे को outlook बढ़िया दिख रहा है। पीएसयू बैंक्स में थोड़ा और पॉजिटिव इसलिए है कि जब भी कैपेक्स साइकिल शुरू होता है, जैसे मैं कह रहा हूं कि मैं शायद second half of the year में एक कैपेक्स साइकिल की ग्रोथ, क्योंकि फर्स्ट हाफ कंजम्पशन का हाफ होगा और जैसे ही फिर कैपेसिटी बढ़ती है कैपेक्स की एक्चुअल कार्यक्रम शुरू होगी, तो वहां पे पीएसयू बैंक्स का लेंडिंग में शायद ज्यादा है, वेरएज प्राइवेट सेक्टर बैंक्स का रिटेल लेंडिंग में फोकस ज्यादा है। तो PSU banks specially mid and small cap SME segment में जो कैप गुड सप्लायर होते हैं कैपेक्स प्रोजेक्ट्स के लिए, उनको फाइनेंसिंग पूरा पीएसयू बैंक के थ्रू होएगा। तो पीएसयू बैंक्स की जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन्स और लोन बुक की ग्रोथ मैं जबरदस्त देख रहा हूं second half of the year. तो बाइंग के लिए फर्स्ट हाफ में अगर आप एक्यूमुलेट करेंगे तो आपको एंड ऑफ द ईयर तक मेरे को अच्छा रिटर्न उधर भी बनते हुए दिख रहा है। और मैंने कंजम्पशन की जो बात अभी की वीरेन के साथ, उसमें यह भी खास चीज है कि एफएमसीजी भी कंजम्पशन का पैक है, जहां पे लार्ज कैप में मैं देख रहा हूं कि FIIs की ज्यादा एलोकेशन एफएमसीजी में होगी, तो ओवरऑल कंजम्पशन में लार्ज कैप और मिड एंड स्मॉल कैप दोनों में कंजम्पशन की भी, तो मेरे लिए बैंकिंग और कंजम्पशन ये दोनों would be the right picks for the next year.
Sunil ji, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे लिए समय निकालने के लिए। Wish you good luck and happiness for 2024 और ऑफ कोर्स अगले साल आपसे मुलाकात तो होती रहेगी।
Happy new year to all of you.